दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको और कुछ ऐसे इंग्लिश के शब्दों के बारे में बताऊंगा जिनके बारे में हमें पता होना चाहिए और किस तरह से इन शब्दों का यूज़ किया जाता है वो भी बताऊंगा। तो सबसे पहला शब्द है सो या Therefore. इन दोनों शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है इसलिए की सेंस में। जैसे एक सेंटेंस देता हूं, वो बीमार है इसलिए ऑफिस नहीं जाता। He is unwell so he doesn't go to office. या फिर he is unwell therefore he doesn't go to office. उसने पूछा इसलिए मैंने उसे बताया। He asked so I told him. So I told him, इसलिए मैंने उसे बताया। या फिर he asked therefore I told him. वो कमजोर था इसलिए दौड़ नहीं पाया। He was weak so he couldn't run. He was weak therefore he couldn't run. तो इसलिए की सेंस में Therefore या सो का यूज किया जाता है। नेक्स्ट वर्ड है Either or. Either or, either और और, इन दोनों का यूज तब किया जाता है जब दो ऑप्शन आपके सामने हो और दोनों में से एक ऑप्शन को चूज करना हो। जैसे आपका दोस्त मोहित बाहर जा रहा है दूसरी सिटी में और आपसे किसी ने पूछा कि मोहित कहाँ जा रहा है, तो आप दो सिटीज में श्योर नहीं हो कि वो कहाँ जा रहा है, या तो वो आगरा जा रहा है या फिर जयपुर जा रहा है। तो आप बोलोगे मोहित या तो आगरा या जयपुर जा रहा है। तो यहां पे इस मोमेंट हमें Either एंड और का यूज करना है। कैसे? Mohit is either going to Agra और टू जयपुर। या तो आगरा या जयपुर। Either का मतलब या तो, और का मतलब या। एक और सेंटेंस उठाते हैं, या तो तुम्हारी गलती है या मेरी। Either your mistake और माइन। तो आपको Either और और का मतलब समझ में आया होगा। इसी की तरह एक और वर्ड होता है Neither और Nor. जैसे Either और और में होता था या तो या, इसमें होता है ना तो ना। एक सेंटेंस लेता हूं, ना तो मैं स्पेनिश बोल सकता ना समझ सकता। Neither I speak Spanish nor understand it. ना तो उसे एप्पल्स पसंद है ना ही oranges. He likes neither apples nor oranges. ना तो तुम्हें गाना आता है ना नाचना। You neither know how to sing nor how to dance. Next words हैं सो दैट या इन ऑर्डर टू। ये सो दैट और इन ऑर्डर टू का यूज होता है ताकि या इसलिए की सेंस में। मतलब इनका यूज किसी सेंटेंस को पूरा मतलब देने के लिए किया जाता है।
यानी एक मेन सेंटेंस के साथ में एक सब सेंटेंस जोड़ने के लिए। जैसे, वो इतनी मेहनत करता है ताकि पैसा कमा सके। He works hard so that he can earn money. तो यहां पे सो that ताकि के लिए यूज हुआ है। इसकी जगह हम इन ऑर्डर टू भी यूज कर सकते थे, he works hard in order to earn money. उसने घड़ी खरीदी ताकि टाइम पे काम पे जा सके। He has bought a watch so that he can go to work on time. तो दोस्तों ये कुछ वर्ड्स थे इंटरेस्टिंग जो मैंने आपको बताए, जो हम यूज कर सकते हैं डेली लाइफ में। उम्मीद करता हूं आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।